नमस्कार दोस्तों मैं गोरव सर्मा स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल देन कोजिंग पॉइंट में दोस्तों आज के टोपिक का नाम है हीमादास हीमादास बहुत ही चर्चित इन दिनों चल रही हैं तो उनके बारे आज कुश्चन पढ़ेंगे ज तो दोस्तों इसका सही अंशर है ओप्स 선생님 थर्च हीमादास अश trauma से है अब कोश्चन ये भी आसकता है कि हीमादास अशम में जही है नोराओ नोगाओ नोगाओ जगे के और एक जगह है जिसका नाम है धिंग नोगाओं जगह के धिंग धिंग से यह हिमादास है इसलिए इनका उपनाम धिंग एक्सप्रेस भी रखा गया है इनको धिंग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है नेक्ट कुश्चन है आपका असम का इस्पोर्ट ब्रांड इंबिसिडर कौन है तो सही अंसर इसका ओप्शन नमबर टू हीमा दास तो असम का इस्पोर्ट ब्रांड इंबिसिडर हीमा दास है नेक्ट कुश्चन है आपका हीमा दास का उपनाम क्या है जैसा कि अभी आपको मैंने पहले कुश्चन में बताया था कि हीमा दास असम के नोगाओं के धिंग इस्थान से इस्थित है तो इसलिए उनको धिंग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है तो उनका उपनाम होगा धिंग एक्सप्रेस दोस्तों म गोल्डन गर्ल आप इसको याद रख सकते हैं कोई सभी उपनाम आ सकता है नेक्ट कुश्चन है आपका हीमादास 2018 में किसकी ब्रांड एंबेसेडर बनी तो सही आंसर इसका ओप्शन नमबर टू एडी डास हीमादास 2018 में एडी डास की ब्रांड एंबेसेडर बनी दोस्तों इनके पास जोता खरीदने के लिए भी पैसा नहीं था ठीक है इनके पिताजी ने पैसे उधार लेके 1200 रुपे तक का जोता इनको खरीद के दिया और आज वो दिन था कि जिस दिन वो उसी कंपनी की ब्रांड एंबेसेडर बनी है एडी डास बढ़ते है नेक्ट कुश्चन की और तो नेक्ट कुश्चन है आपका किस वर्स हीमदास को अरजुन पुरुषकार से सम्मानित किया गया तो दोस्तों अरजुन पुरुषकार जो है खेल में ऐसा धरन पृतिवा के लिए लिए दिया जाता है हर साल चुना जाता है एक या तीन या जितने भी हैं उनको यूनिशेफ ने किस भारते खिलाडी को अपना यूथ ब्रांड अमबिसेडर बनाया था तो सही आंसर इसका ओप्शन नमबर टू यूनिशेफ ने हेमदास को ही अपना ब्रांड अमबिसेडर यूथ ब्रांड अमबिसेडर बनाया था नेक्ट कुश्चन है आपका हेमदा कोच कौन है तो दोस्तो हिम अधास के कोई एक कोच नहीं तीन है जिन में किसी एक का नाम इसे में दिया हुआ है तो इसका स़ह ऊचय आख और जाפशन नमबर टू आप तो बाकि जो दो मैं उनके verен बारे में आपको बताते हैं तो बागी दो कोचों का नाम है एक तो है गैलीना बुखारीना आप इनको याद रख सकते हो और दूसरा जो है दूसरे जो कोच है उनका नाम है नवाजीत मालाकर जिनमें एक लेडी जें धियान रखना है तो नवाजीत मालाकर गैलीना बुखारीना और निपोन दास ये हिमादास के तिन कोच थे है नेक्ष कोच्छन है आपका हाल ही में पोलेंड के पोजनान एथिलिट्स ग्रेंड पिक्स 2019 में हिमादास ने कौन सा मैडल जीता तो इसका सही आंसर है गोल्ड मैडल और ये जीता है लगबग 23.63 ठीक है तो मैं आपको बता दूँ ये याद कैसे होंगे ये जो आपके पोलेंड में जीते हैं ये दोनों 23.5 से उपर उपर है जैसे एक 63 है ये तो आपका हो गया पोजनान में ठीक है और जो पोलेंड का दूसरा है वो आपका 23.97 में तो इनको आप इस तरह से याद रख सकते हैं नेक्ट कोश्चन है आपका पोलेंड का कुटनो ये आपका 23.97 में आप इसको याद रख सकते हैं पहले मैंने बताया था तो कितने मेटर की दोड में ये भी 200 मेटर की दोड में आपको मैं बता दूँ कि जो चार मेडल पांच मेडल टोटल जीते हैं विश दिन में जिसमें से चार मेडल तो 200 मेटर की दोड में हैं और एक मेडल 400 मेटर की दोड में हैं ठीक है तो पोलेंड के कुटनो ये अथले मेट में 2019 में हिमादास ने कौन से जीता है 200 मेटर की में ठीक है तो आपको धियान रखना है पोलेंड के कुटनो और अभी एक पीछे गया था पोजनान ठीक है इनके मैंने वो भी बता दिया आपको next question है आपका हाल ही में हीमादास ने क्लाड़नो athletics meet 2019 में gold medal जीता है ये प्रतियोगता कहा हुई थी तो सही answer है इसका option number 3 तो मैं आपको बता दू कि दो प्रतियोगता जो आपकी हुई थी वो आपकी पोलेंड में हुई थी ठीक है जो आपकी तीन प्रतियोगता हुई थी वो आपकी चैक गनराज्ये में हुई थी जिन में से 400 मीटर की भी वहीं प्रतियोगता में जीता है तो सयान सरेज का option number 3 नो मेश्टो एथलेटिक्स चैंपियंशिप जो थी यह 400 मेटर की दोड़ थी और इसमें उसने गोल्ड मेडल जीता यह लगबग 53 पोइंट कुछ सैकिंड में इसने जीता है आप याद रख लेना नेक्ट कुश्चन है आपका हीमादास ने एशन गेम एशन गेम 2018 में 400 मेटर की रेश में कौन सा मेडल जीता तो सही आंशर इसका उप्सन नमबर 2 सिल्वर मेडल जीता आपको बताओं मैं हीमादास ने एशन गेम 2018 में 3 मेडल जीते हैं एक तो 4 भाई 400 महिला इसका क्या मतलब है 4 भाई 400 का कि एक देश से 400 मेटर की दोड़ में 4 जनी दोड़ रहे थी ठीक है तो उसमें महिला में सबसे पहले इन्होंने गोल्ड जीता ठीक है दूसरा है आपका 4 भाई 400 मिक्स इसमें मिक्स सब दोड़ रहे थे ठीक है मिक्स में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है तो 4 भाई 400 में दोणों में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है तीसरा आ जाता है ओनली 400 ओनली 400 मीटर की दोड में इन्होंने कौन सा मैडल जीता है तो वो जीता है इन्होंने सिल्वर मैडल उसमें केवले एक बाद ठीक है तो नेक्ट कुश्चन है आपका तो दोस्तों यहाँ पे आपकी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लेज से लाइक करें शेयर करें और कमेंट में कोई भी प्रोब्लम हो हीम अदास से रिलेटर तो वो हमें बताएं फिर भी मैं आपको हीम अदास के बारे में कुछ और बाते बता देता हूँ जो मैंने इस कोईशंस में नहीं लिए तो आप याद रख सकते हैं जैसे की हीम अदास के कोच कौन थे ये आपको पता है तीक है तीनों कोचों के बारे में मैंने आपको बताया तो यहाँ पे इनके पापा के नाम भी मैं बता देता हूँ इनके पिता जी का नाम है रंजीत दास और अगर माता की बात करें तो माता का नाम है जोनाली दास जोनाली दास ठीक है मैंने आपको इनकी जगे के बारे में बताई दिया गया ठीक है और इनका जनम 9 जनुरी 2000 को हुआ था ठीक है तो आपको अगर हमारी वीडियो अच्छे लेगे तो प्लीज लाइक करें शेर करें और कमेंट में हमें कोई भी प्रोब्लम हो तो बताएं हम आपके लिए ऐसी और अन्य वीडियो का प्रोवाइड करते रहेंगे धन्यवाद